तो सबसे पहले बात करते हैं हम लोग यहाँ पे टोटल मैकेनिकल एनर्जी। उससे पहले दो टर्म और है बच्चों, दो टर्म है, एक कंजर्वेटिव फोर्स और एक है नॉन कंजर्वेटिव फोर्स। इसकी चर्चा अक्सर होती है, अक्सर आपको प्रॉब्लम में आएगा, अब से ज्यादा आएगा। तो हम लोग आगे बढ़ने से पहले कंजर्वेटिव और नॉन कंजर्वेटिव के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं, देखो टर्म सब सुनते जाना। पहला टर्म है आपका external force, external force and internal force, internal force, ये दो टर्म है। अब एक्सटर्नल और इंटरनल को लेके बच्चों को ज्यादा कंफ्यूजन तो नहीं, थोड़ा बहुत रहता है। देखो याद करो, न्यूटन सेकेंड लॉ को अप्लाई करने के लिए आपको दो बॉडी को एक सिस्टम मानना होता था, या दो से ज्यादा बॉडी को भी आप सिस्टम मान सकते हो, लेकिन वहां सिस्टम मानने का एक तरीका अलग था। वहां सिस्टम मानने के लिए दोनों का एक्सेलरेशन सेम होना जरूरी है। लेकिन ये न्यूटन्स लॉ की बात हो रही है। अगर एनर्जी का कॉन्सेप्ट लगाते हैं, एनर्जी क्या है, एक स्केलर क्वांटिटी है, यहां डायरेक्शन वगैरह मायने नहीं रखता है। तो अगर यहां पे जैसे मान लो मैं टोटल मैकेनिकल एनर्जी का कंजर्वेशन लगाऊंगा या फिर आपका वर्क एनर्जी थ्योरम लगाऊंगा, तो इस केस में किसी भी दो बॉडी को आप सिस्टम मान सकते हो, चाहे उनकी वेलोसिटी सेम हो, चाहे उनका डायरेक्शन सेम हो, चाहे जिधर भी हो, आप उसको सिस्टम कंसीडर कर सकते हो। समझ में आ रही है बात? आप उसको सिस्टम कंसीडर कर सकते हो, इसके लिए उनका एक्सेलरेशन सेम होने की जरूरत नहीं है। मान लो एक बॉडी है, ये इधर को मूव कर रही है, ये बॉडी है ये इधर को मूव कर रही है, ये बॉडी है इधर को मूव कर रही है, तो भी आपके पास ये फ्रीडम है कि आप ए को, बी को और सी को एक सिस्टम मान सकते हो। A plus B plus C एक सिस्टम की तरह हो जाएगा। समझ में आ रही है बात? तो मेरा कहने का मतलब है कि यहां सिस्टम मानने का कोई क्राइटेरिया नहीं है। अब जब बात सिस्टम की आएगी, बात जिसको मर्जी हो आप सिस्टम मान सकते हो, जब बात सिस्टम की आएगी तभी बात आएगा एक्सटर्नल का और इंटरनल का। तो सिंपल सी बात है, मान लो ए और बी आपस में अगर कोई फोर्स लगाएंगे तो वो इंटरनल कहलाएगा, और जो सिस्टम से बाहर यानी ये डी है, मान लो ये बॉक्स, ये ब्लॉक डी है, और डी ने अगर ए पे कोई फोर्स लगाया तो वो क्या कहलाएगा, एक्सटर्नल। मतलब आपने सिस्टम की बाउंड्री जहां तक एक्सटेंड किया है, विद इन द सिस्टम अगर फोर्स लगता है, विद इन द सिस्टम अगर फोर्स लगता है तो वो फोर्स कहलाएगा internal, and outside the system force लगता है वो कहलाएगा एक्सटर्नल। ठीक है, यहां पे दो कॉन्सेप्ट है आपका, एक एक्सटर्नल है एक एक्सटर्नल है। एक्सटर्नल फोर्स कौन सा फोर्स हुआ? एक्सटर्नल फोर्स जो है, the force, the force which forces which are, which are exerted, exerted from, from outside, outside the system, system के बाहर से लगता है, ठीक है। The forces which are exerted from outside the system, समझ गए। और ये टोटल आपके ऊपर डिपेंड करता है, because you are the observer. आप सिस्टम की बाउंड्री कहां तक ले जा रहे हो ये सिर्फ आपके ऊपर डिपेंड करता है। दूसरा होता है इंटरनल। <clears throat> इंटरनल, इंटरनल फोर्स जो होता है इंटरनल, तो सिंपल सी बात है, जो सिस्टम के अंदर एक दूसरे पे फोर्स लगते हैं उसको इंटरनल बोलते हैं। The forces, forces which are, which are exerted, exerted within the system, within the system, जो सिस्टम के अंदर ही लगता है उसको हम लोग बोलते हैं इंटरनल फोर्स। क्या बोलते हैं बच्चों? उसको बोलते हैं इंटरनल फोर्स, ठीक है ना। उसको क्या बोलते हैं? इंटरनल फोर्स, जो सिस्टम के अंदर लगता है, समझ गए। तो ये एक्सटर्नल इंटरनल वर्ड का मैं बार-बार अब से यूज करूंगा, यहां तक ही नहीं, ये बात सेंटर ऑफ मास वाले चैप्टर में भी जाएगी, ये बात कॉलिजन भी पढ़ते समय आपको देखना होगा। तो कॉलिजन पढ़ो, चाहे सेंटर ऑफ मास पढ़ो, चाहे एनर्जी का कंजर्वेशन लगाओ, बार बार एक्सटर्नल इंटरनल एक्सटर्नल इंटरनल। तो एक्सटर्नल इंटरनल का मतलब आप समझो, एक्सटर्नल मतलब सिस्टम के बाहर से लगने वाला फोर्स और इंटरनल मतलब इनसाइड द सिस्टम। और सिस्टम मानने का क्राइटेरिया मैंने आपको बताया, न्यूटन्स लॉ में एक्सेलरेशन सेम होना जरूरी है, लेकिन यहां पे सिस्टम मानने के लिए किसी भी दो बॉडी को आप सिस्टम मान सकते हो। जैसे मान लो एक बॉल को अगर अर्थ के सर्टेन हाइट से रिलीज करते हैं तो उस बॉल को और अर्थ को हम लोग एक सिस्टम की तरह कंसीडर कर लेंगे, तो वो एमजी जो होगा वो एक्सटर्नल होगा। समझना मेरी बात को। जैसे मान लो, जैसे मान लो ये अर्थ है और ये बॉल है, बॉल पे नीचे लगा एमजी। अगर हमने इस एम मतलब जो मास है बॉल का और ये अर्थ है, इनको सिस्टम ले लिया, अगर आपने एम प्लस एम एक सिस्टम ले लिया तब तो एमजी आपका कहलाएगा इंटरनल, इंटरनल। और यही एक दूसरा ऑब्जर्वर जिसने ओनली, ओनली एम को सिस्टम लिया तो उसके लिए एमजी क्या हो जाएगा? एक्सटर्नल। उसके लिए एमजी क्या हो जाएगा बच्चों? एक्सटर्नल। इस बात को दिमाग में सेट रखना, समझ गए।
चलो ये तो हो गया एक्सटर्नल इंटरनल की बात। अब बात करेंगे कंजर्वेटिव और नॉन कंजर्वेटिव, बहुत important. Conservative, conservative and non conservative, बहुत important. Conservative force, conservative and non conservative force, ठीक है। अब बात करते हैं पहले कंजर्वेटिव की। <clears throat> तो पहले कंजर्वेटिव की बात करते हैं बच्चों। कंजर्वेटिव के बारे में एक सिंपल सा थॉट आप दिमाग में सेट रखो। कंजर्वेटिव के बारे में ये रखोगे कि work done by force, work done by force does not depend on path followed, path followed. एकदम ध्यान से रखना। देखो, अगर कंजर्वेटिव, कंजर्वेशन लिख दिया मैंने, अगर आपका फोर्स कंजर्वेटिव है, कंजर्वेटिव है फोर्स अगर आपका कंजर्वेटिव है, तो एक बात आप अच्छे से याद रखो कि वर्क डन जो आपका होगा वो पाथ के ऊपर डिपेंड नहीं करेगा, वो डिपेंड करेगा, that depends, that depends, work done depends, work done depends, work done depends only on initial and final, and final position, initial and final position of body. Body initially कहां से चला और फाइनली कहां पहुंचा, सिर्फ इस बात से वर्क डन को लेना देना होता है। वर्क डन को इस बात से कोई लेना देना नहीं है कि पार्टिकल कौन से रास्ते से जा रहा है और किधर जा रहा है। पार्टिकल का बस हम देखेंगे इनिशियल पोजीशन क्या है और पार्टिकल का देखेंगे फाइनल पोजीशन क्या है, समझे? तो ये आपका हो गया। अच्छा, एक तीसरा पॉइंट भी इसमें ध्यान से सुन लो। Work done, work done during round trip, round trip journey will be zero, ठीक है। राउंड ट्रिप वर्क जर्नी में वर्क डन जीरो होगा। राउंड ट्रिप का मतलब क्या होता है? आप दिमाग में गलती से ये मत बिठा लेना राउंड ट्रिप का मतलब होता है राउंड राउंड घूमना, ऐसा नहीं है। राउंड राउंड घूमना नहीं है। राउंड ट्रिप का मतलब है जहां से आप चले वापस फिर वहीं पहुंच गए, ऐसे जर्नी को हम लोग बोलते हैं राउंड ट्रिप जर्नी, समझ गए ना? जैसे कि देखो, अब इन सारी बातों को मैं यहां लिख रहा हूं। मान लो पहला इस पॉइंट को मैं क्लियर कर रहा हूं, ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी है।
अगर कोई कंजर्वेटिव फोर्स लग रहा होगा तो चाहे तुम इस रास्ते से ऐसे पहुंचो, चाहे तुम ऐसे पहुंचो, चाहे तुम नीचे से ऐसे करके ऐसे पहुंचो, इन सभी रास्तों में एक बात कॉमन है कि इनिशियल पॉइंट है ए और फाइनल पॉइंट है बी, और सभी में अगर वर्क डन अलग-अलग हो रहा है, that is W one, W two, W three, तो आप एक बात समझ लो, W one equals to W two equals to W three, यानी वर्क डन पाथ के ऊपर डिपेंड नहीं करता है, वर्क डन पाथ के ऊपर डिपेंड नहीं करता है, गारंटी है। और साथ ही साथ अगर मान लो एक और एग्जाम्पल लेते हैं, एक और एग्जाम्पल लेते हैं बच्चों, अगर पार्टिकल आपका यहाँ से यहाँ गया, यहाँ से यहाँ गया, यहाँ से यहाँ गया, यहाँ से यहाँ आया, ठीक है, वापस जहाँ से चला वहीं पहुँच गया, इसको ना राउंड ट्रिप बोलते हैं। यहाँ पे इनिशियल और फाइनल पोजीशन सेम होता है, तो इस केस में डब्लू राउंड ट्रिप क्या हो जाएगा, डब्लू राउंड ट्रिप आपका ये हो जाएगा जीरो। समझ गए ना? तो कंजर्वेटिव फोर्स से रिलेटेड इतनी बातें आप दिमाग में सेट रखना कि वर्क डन पाथ पे डिपेंड नहीं करता है। वर्क डन को मतलब है इनिशियल पोजीशन क्या है, फाइनल पोजीशन क्या है, plus work done round trip में क्या होता है, जीरो। अब इसका एग्जाम्पल बच्चों, जो फोर्स हम लोग को नेचर में मिलता है उसमें से कौन-कौन इसका एग्जाम्पल है वो देख लेते हैं। एक सबसे पहला जिसको मैं अभी प्रूव भी करूँगा वो है स्प्रिंग फोर्स। एक आपका होगा स्प्रिंग फोर्स, दूसरा आपका होगा gravitational force, gravitational, gravitational, gravitational force, तीसरा होगा आपका electric force, electric force, electric force, and चौथा होगा आपका मैग्नेटिक फोर्स। ये तो वो एग्जाम्पल है जो अपने नेचर में मिलते हैं कहीं ना कहीं, समझ गए ना। Spring force, gravitational force, electric force, magnetic force, buoyancy force को भी आप इस कैटेगरी में ला सकते हो, ठीक है ना। ये सारे क्या है, कंजर्वेटिव फोर्स। लेकिन मैं यहाँ एक पॉइंट और लिख देता हूँ। अगर मान लो किसी सिचुएशन पे, किसी सिचुएशन पे अगर कोई आदमी अगर अपने तरफ से कोई फोर्स लगाता है, मान लो नॉर्मल फोर्स लगाता है, टेंशन फोर्स लगाता है, अगर उसका मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन कांस्टेंट है, ध्यान से सुनना, अगर उसका मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन कांस्टेंट है तो वो भी कंजर्वेटिव फोर्स की तरह व्यवहार करेगा। समझ गए? वो नेचर में तो नहीं पाया जाता क्योंकि हम लोग अप्लाई करते हैं, ये तो कॉमन एग्जाम्पल हो गए, ठीक है ना। लेकिन इसके अलावे अगर किसी भी प्रॉब्लम में कोई ऐसा फोर्स हो जो मैग्नीट्यूड में और डायरेक्शन में कांस्टेंट रहे पूरे जर्नी के दौरान, तो भी वो कंजर्वेटिव फोर्स के अंदर आ जाएगा। एनी फोर्स, अब इसको मैं लिख देता हूँ हाईलाइट करके, any force, any force which, any force Which has which has constant constant magnitude and direction can be considered as conservative force. Clear है? चलें आगे बच्चों, ठीक है। अब बात करेंगे यहाँ पे, अब बात करेंगे हम लोग यहाँ पे, अब हम लोग बात करेंगे कि ग्रेविटेशनल फोर्स आखिर कंजर्वेटिव कैसे है, इसको हम लोग प्रूव कर लेते हैं, है ना। इस पे एक क्वेश्चन भी आया है, देखना जब मैं आपको डीपीपी करवाऊंगा। तो यहाँ पे देखो, ध्यान दो, अभी मैं प्रूव करता हूं ग्रेविटेशनल फोर्स कंजर्वेटिव कैसे है। बहुत सिंपल सा थॉट है, तुरंत प्रूव हो जाएगा। जैसे मान लो एक बॉडी ग्राउंड पे रखी हुई है, इस पोजीशन का नाम है पोजीशन वन और ये है पोजीशन टू, ठीक है। अब ग्राउंड से टू तक लेके जा रहे हो, ग्राउंड से कहां तक ले गए, टू तक, और फिर टू से वापस लेके आना है, ठीक है। वन से टू तक ले गए, टू से वापस लाना है, और ये हाइट है टोटल एच। आपसे अगर कोई पूछेगा कि इस पूरे जर्नी में कितना वर्क डन हुआ है, तो अभी आप देख लो। सबसे पहले डब्ल्यू वन टू लगा लो, डब्ल्यू वन से टू किसके वजह से देखना चाह रहे हैं, एम जी के वजह से। तो भाई बॉडी ऊपर जा रही है, फोर्स लग रहा है नीचे, तो आपका वर्क डन होगा minus M G H. Work done क्या होगा, माइनस एम जी एच, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट हो रहा है ऊपर और फोर्स लग रहा है नीचे, डिस्प्लेसमेंट हो रहा है ऊपर, फोर्स लग रहा है नीचे। और जब आप डब्ल्यू टू वन से आओगे, यानी आप जो है कहां से आओगे, इस हाइट से ग्राउंड पे आओगे, तो उस केस में ये लग जाएगा आपका एम जी एच, ये आएगा प्लस में। कैसे? क्योंकि जाते समय आपका डिस्प्लेसमेंट ऊपर हो रहा है, फोर्स लग रहा है नीचे, आते समय फोर्स भी लग रहा है नीचे, डिस्प्लेसमेंट भी लग रहा है नीचे। तो इस तरीके से पूरे राउंड ट्रिप में अगर वर्क डन की बात करेंगे, राउंड ट्रिप में अगर वर्क डन की बात करेंगे तो वो वर्क डन आ जाएगा जीरो, क्योंकि इन दोनों को ऐड करेंगे this will be equal to zero. तो एम जी यहाँ बहुत आराम से प्रूव हो रहा है कि ये कंजर्वेटिव फोर्स है, क्योंकि इसका मतलब ये हो गया कि इसने राउंड ट्रिप में वर्क डन किया जीरो। एक एग्जाम्पल और ले लेते हैं, फटाफट ले लेते हैं। जैसे मान लो ये इंक्लाइंड प्लेन है, ये इंक्लाइंड प्लेन है, यहाँ एक ब्लॉक है, ठीक है ना। इस ब्लॉक को नंबर वन से नंबर टू तक ले जाना है, नंबर वन से नंबर टू तक, ठीक है। एक रास्ता तो डायरेक्ट ये है कि आप ऐसे लेके चले जाओगे, ये एंगल है थीटा, और दूसरा रास्ता है कि आप एक से पहले नंबर तीन पे ले जाओगे और तीन से फिर दो पे ले जाओगे। ये दो रास्ते हैं, ये दो रास्ते हैं। तो मेरे को यहाँ वन से टू तक पहुंचाना है, तो पहले मैं एक काम करता हूँ, डब्ल्यू वन टू निकालता हूँ, W one two, W one two. मान लो ये डिस्टेंस हमारा है एक्स, ये डिस्टेंस कितना है एक्स, और इस हाइट को मान लो एच, और ये थीटा है। तो आप लिखोगे sine theta is equals to h upon x. So h equals to क्या हो जाएगा, x sine theta. H equals to हो जाएगा एक्स साइन थीटा। तो सबसे पहली बात है, आप वन से टू तक की बात कर लो। वन से टू तक में आप जानते हो अगर ब्लॉक को आप ऐसे लेके जा रहे होगे तो mg का दो कंपोनेंट टूटेगा। कितना कंपोनेंट? दो। एक पीछे लग रहा होगा जिसका नाम होगा mg sin theta, और एक इधर लग रहा होगा जिसका नाम है mg cos theta. यही मैंने आपको सिखाया था कि आप यहाँ पे चाहो तो फोर्स को ही दो कंपोनेंट में तोड़ लो। mg cos theta कोई वर्क नहीं कर पाएगा क्योंकि ये डिस्प्लेसमेंट के क्या है, परपेंडिकुलर, और mg sin theta work करेगा क्योंकि डिस्प्लेसमेंट हो रहा है ऊपर और फोर्स लग रहा है नीचे, डिस्प्लेसमेंट हो रहा है ऊपर, फोर्स लग रहा है नीचे। तो कितना आप दोस्त ऐसा है ना कि पहले वन से टू ले जा रहे हैं, तो वन से जब टू ले जा रहे हैं तो पीछे फोर्स लग रहा है क्या हमारा, mg sin theta, displacement है हमारा x। तो ये वर्क डन जो निकल के आया, देखो पीछे फोर्स लग रहा है, आगे डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, तो minus M G sine theta और डिस्प्लेसमेंट है एक्स, क्योंकि एम जी कॉस थीटा तो परपेंडिकुलर है, वो कोई वर्क तो करेगा नहीं। तो हमारा एक से दो तक जाने में जो वर्क आया minus M G x sine theta, और फिर इस एक्स साइन थीटा को हम चाहें तो एच लिख सकते हैं, है ना, इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, एच लिख सकते हैं, तो एच लिख दिया। अब बात करते हैं वन से थ्री जाने का, कहां से कहां जाने का, वन से थ्री जाने का, सॉरी थ्री से टू जाने का। वन से थ्री में तो आपका वर्क डन जीरो आया, वन से थ्री में वर्क डन जीरो क्यों आया, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट हो रहा है हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में, डिस्प्लेसमेंट हो रहा है हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में। अब फोर्स हर हालत में हर जगह पे किधर लग रहा है, नीचे की ओर, तो डिस्प्लेसमेंट आपका हो रहा है हॉरिजॉन्टल, फोर्स लग रहा है वर्टिकली डाउन, तो फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के बीच का एंगल हो गया 90। तो आप ये समझ लो कि वन से थ्री तक में वर्क डन हो गया आपका जीरो।
ठीक है, चलो अब हमारा यहाँ पे जो है वो है बात होगी थ्री से टू तक की, थ्री से टू तक की बात जो हम करेंगे बच्चों, थ्री से टू तक की। थ्री से टू तक में क्या हो रहा है कि डिस्प्लेसमेंट आपका ऊपर की ओर हो रहा है, है ना, डिस्प्लेसमेंट ऊपर और फोर्स लग रहा है नीचे। तो भैया ऐसा है कि सीधी सी बात हो गई, डब्ल्यू थ्री से टू, डब्ल्यू थ्री से टू, ये हो जाएगा आपका माइनस एम जी एच, ठीक है, क्योंकि एम जी लगा नीचे, डिस्प्लेसमेंट हुआ ऊपर। तो टोटल अगर हम देखें वन से थ्री से टू तक जाने में, वन से थ्री से टू तक जाने में, तो वर्क डन हो गया zero plus minus M G H, तो नेट वर्क डन आया माइनस एम जी एच। मैं इतनी मशक्कत क्यों कर रहा हूं, सिर्फ इस बात के लिए कि एम जी हमारा क्या है, कंजर्वेटिव फोर्स। अगर आप वन से टू गए तो भी आपका वर्क डन आया माइनस एम जी एच, अगर आप वन से पहले थ्री गए, थ्री से टू गए तो भी नेट वर्क डन आया माइनस एम जी एच। ये बताता है कि एम जी का वर्क डन पाथ के ऊपर डिपेंड नहीं करता है, पाथ के ऊपर डिपेंड नहीं करता है। तो इससे आपको बहुत फायदा होगा, एम जी के कंजर्वेटिव फोर्स होने से आपको बहुत फायदा होगा। देखो इसका कैसे हम लोग एप्लीकेशन देख सकते हैं। मान लो, मान लो सीधी सी बात है, मान लो कहीं पे अगर ऐसा टेढ़ा मेरा रास्ता हो, है ना, ऐसा रास्ता हो, स्मूथ हो, कैसा हो, ये मान लो स्मूथ है, कैसा रास्ता है, स्मूथ है। यहां से किसी ब्लॉक को अगर आपने रिलीज कर दिया, ठीक है, आपने रिलीज कर दिया, इस ब्लॉक को आपने रिलीज कर दिया, अब देखना इसका क्या फायदा होगा अभी आपको। और ये हाइट है एच, ये हाइट है एच। अब देखो इस केस में तो तुमने एंगल से कंपोनेंट वगैरह तोड़ भी लिया। अगर मान लो रास्ता इस टाइप का हो, ऐसा हो, तो आप खुद सोचो इस रास्ते पे एमजी के क्या कंपोनेंट्स आप तोड़ पाओगे? बिल्कुल नहीं तोड़ पाओगे, क्योंकि ना कुछ एंगल पता है ना कुछ पता है। लेकिन आपको अगर किसी ने कह दिया कि भाई एक ब्लॉक है ए से शिफ्ट होके बी पे आ रही है, है ना, ए ब्लॉक, ए ब्लॉक, ठीक है ना, a block slides, slides from A to B, A से कहां आ रही है बच्चों, बी तक, बी तक आ रही है। एक ब्लॉक स्लाइड करके ए से बी तक आ रही है। तो आपसे ये पूछा जाएगा a slide from A to B, ठीक है ना, slide from A to B, find the work done, find the work done, find the work done, find the work done, बाय एम जी, है ना, ग्रेविटेशनल फोर्स से। तो आप इस रास्ते को फॉलो ही मत करो। ए से बी तक की बात हो रही है, आपके लिए जो आसान होगा आप वो रास्ता फॉलो करो। आप फॉलो करो ए से सी और सी से बी। तो सीधी बात है, वर्क डन ए से पहले सी तक जाएँगे, सी से फिर बी तक जाएँगे, कहानी खत्म। इसको दो स्टेप में निकाल लेंगे और ये बहुत आसान होगा। तो पहले निकालेंगे वर्क डन ए से सी, ए से सी, ए से सी का मतलब क्या हुआ कि आप ए से कहां आ रहे हो, सी के पास, ए से आ रहे हो सी के पास, तो फोर्स एम जी नीचे, डिस्प्लेसमेंट भी नीचे। तो भैया ऐसा है कि ए से सी वर्क डन हो गया एम जी एच, और सी से बी में तो आप जानते ही हो कि जब ये हॉरिजॉन्टल चलाओगे एम जी नीचे लगेगा तो बीच का एंगल 90 हो जाएगा, तो ये वर्क डन आपका जीरो ही आएगा। तो अल्टीमेटली क्या आ गया आपका एम जी एच, ठीक है ना, क्लियर है बच्चों? चलो, तो ये कंजर्वेटिव होने का फायदा यहां मिल रहा है। इसी तरीके से मान लो एक सर्कुलर ट्रैक है, एक सर्कुलर ट्रैक ऐसे, ठीक है। अब ये सर्कुलर ट्रैक, एक बॉडी आपका एक यहां पे ब्लॉक रखा हुआ है, इस ब्लॉक को यहां पे रिलीज किए, ये रेडियस are है और ये ए से बी तक आपका ये स्लाइड करता हुआ आएगा। तो कहेगा find the work done, find the, find the work done, find the work done by M G. M G का वर्क डन निकालो। भाई देखो पूरे रास्ते में, पूरे रास्ते में अगर आप कैलकुलेट भी करना चाहोगे तो कितना मुश्किल होगा, क्योंकि हर जगह पे, हर जगह पे एंगल अलग-अलग है। कैसे निकालोगे भाई? एमजी आपका क्या एंगल बना रहा होगा, मुश्किल है। लेकिन हमारे लिए काम बहुत आसान है क्योंकि हम समझ गए हैं कि एमजी हमारा क्या है, कंजर्वेटिव फोर्स। तो हम डायरेक्ट ए से बी आने के बजाय हम पहले चले जाएँगे ए से ओ, यानी इसके सेंटर के तरफ, ए से ओ, और फिर ओ से आ जाएँगे बी। तो हम लोग सीधा क्या करेंगे, ए से पहले ओ जाएँगे और ओ से जाएँगे बी। तो दो स्टेप में वर्क डन निकालेंगे, डब्ल्यू ए ओ और प्लस डब्ल्यू ओ बी। तो ये हमारा दो स्टेप में वर्क डन आएगा। तो ए से ओ अगर हम जाएँगे तो सोचो पूरे रास्ते एम जी जो होगा इस डिस्प्लेसमेंट पे क्या होगा, परपेंडिकुलर, क्योंकि एम जी नीचे लग रहा होगा और तुम हॉरिजॉन्टल चल रहे हो। तो पहला तो हो गया आपका जीरो, और दूसरा आपका एम जी लग रहा है नीचे, एम जी लग रहा है नीचे और डिस्प्लेसमेंट भी हो रहा है नीचे, एम जी लग रहा है नीचे, डिस्प्लेसमेंट भी हो रहा है नीचे, तो ये आपका हो गया एम जी आर। क्या हो गया बच्चों, एम जी आर, डिस्प्लेसमेंट नीचे, फोर्स भी नीचे। तो आपका फाइनली आंसर हुआ एम जी आर। ठीक है, तो ये फायदा है आपका कंजर्वेटिव होने का। चलो कंजर्वेटिव फोर्स का अब दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं। कंजर्वेटिव फोर्स का अब दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं जिसका नाम है स्प्रिंग फोर्स। ठीक है ना, स्प्रिंग फोर्स, स्प्रिंग फोर्स को, स्प्रिंग फोर्स इसको भी हम लोग अभी प्रूव करेंगे कि ये आपका एक कंजर्वेटिव फोर्स है, और स्प्रिंग फोर्स का वर्क डन भी कैलकुलेट करेंगे, जरूरी है। और यहाँ एक फॉर्मूला मैं आपको बताऊंगा जो कई जगह आपको काम आएगा, तो ध्यान से समझो, ध्यान से समझो। <clears throat> देखो, मान लो एक ब्लॉक है और इस ब्लॉक को आपने यहां स्प्रिंग कांस्टेंट यानी स्प्रिंग से लगा दिया है, यहां आपने स्प्रिंग से लगा दिया है, एक ब्लॉक को स्प्रिंग से लगा दिया है, स्प्रिंग कांस्टेंट के है, मास एम है। ठीक है ना, अभी फटाफट हम लोग काम करेंगे। सबसे पहले मान लो इस, इस पॉइंट को मान लो ओ, इस पॉइंट को मान लो ए, ठीक है ना। तो हम लोग ओ से ए तक की यात्रा करेंगे और देखते हैं क्या होता है। ओ से ए तक का जो डिस्टेंस है ये है एक्स not, ठीक है। तो एक काम करते हैं, ब्लॉक को हम यहां से यहां डिस्प्लेस करेंगे और देखेंगे स्प्रिंग फोर्स कितना वर्क करती है। तो एक बात बताओ, स्प्रिंग फोर्स का मैग्नीट्यूड याद करो, क्या होता था, के एक्स। अब ये फोर्स जो है एक्स के ऊपर डिपेंड करता है, जहां एक्स क्या है बच्चों, एक्सटेंशन, एक्स है आपका एक्सटेंशन। तो ये फोर्स जो होगा ये आपका वेरिएबल फोर्स होगा। कैसा फोर्स होगा, वेरिएबल फोर्स। कैसा फोर्स होगा, वेरिएबल फोर्स। अब वेरिएबल फोर्स के केस में क्या करेंगे, सबसे पहले यहां से जब ये चलना शुरू करेगा तो एक सर्टेन डिस्टेंस पे, एक सर्टेन डिस्टेंस पे, एक सर्टेन डिस्टेंस पे एक छोटा सा वर्क निकालेंगे। याद है, मान लो सीधा यहां कूद के तो पहुंचेगा नहीं, किसी समय ये एक्स डिस्टेंस पे होगा और उस समय छोटा सा डिस्प्लेसमेंट करेगा dx, छोटा सा डिस्प्लेसमेंट करेगा dx, और फोर्स लग रहा होगा ठीक अपोजिट। तुम तो समझो इस बात को कि अगर आगे खींच रहे हो तो स्प्रिंग तो पीछे खींच रही होगी, ब्लॉक को तुम आगे ले जा रहे हो तो स्प्रिंग किधर खींच रही है, पीछे खींच रही है। तो डेफिनेटली आपका स्प्रिंग जो है फोर्स पीछे लग रहा है, डिस्प्लेसमेंट किधर हो रहा है, आगे, दोनों के बीच अपोजिट डायरेक्शन है। तो छोटा सा अगर वर्क डन निकालेंगे that is D W, तो ये हो जाएगा F S P dot D X, है ना। तो भाई ऐसा है कि ये हो जाएगा K X into D X into cos एक सौ अस्सी, कॉस 180 क्यों 180 लिखा हमने? क्योंकि डिस्प्लेसमेंट और फोर्स क्या है? अपोजिट डायरेक्शन में। तो भाई टोटल वर्क डन कितना आया? तो टोटल वर्क डन के लिए आप डी डब्ल्यू को इंटीग्रेट करोगे, इसमें से आपका माइनस के बाहर आ गया। माइनस कहाँ से आया? कॉस 180 से। और के क्यों बाहर आया? के क्या है? कांस्टेंट। अंदर में क्या रह गया बच्चों? अंदर में रह गया सिर्फ एक्स डी एक्स। अंदर में क्या रह गया? X d x. Clear है? अब इसको हम लोग, इसको हम लोग अब क्या करेंगे? इंटीग्रेट करेंगे। तो माइनस के और एक्स डी एक्स हो जाएगा एक्स स्क्वायर बाई टू, और लिमिट कहाँ से कहाँ ले लेंगे? एक्स इक्वल्स टू जीरो। देखो ये चलना शुरू किया था ओ से, जहां पे एक्स की वैल्यू जीरो थी, पहुंचा कहां पे? ए पे, जहां एक्स की वैल्यू क्या है? एक्स not, जहां एक्स की वैल्यू है एक्स not, क्योंकि ये डिस्टेंस है एक्स not. तो लिमिट रखोगे जीरो टू एक्स not. तो फाइनली जो ये वर्क आया तुम्हारा, तो यहां जो बच्चों वर्क डन आ रहा है ये आपका ओ से ए तक का वर्क डन आया। ठीक है, देखो कुछ नहीं है, सिंपल सा बात है। ये आपको मैंने क्या किया कि रास्ते में एक छोटा सा वर्क डन लिया dx, वीडियो थोड़ा पॉज हो गया था, और ये dx जो है, और ये dx में आपका जो है कॉस 180, कॉस 180 का मतलब है माइनस, जो कि अपोजिट डायरेक्शन में है, तो यहां पे लग गया आपका, यहां देख लो, और ये आपका x dx आया, ठीक है ना। तो अब देखो ये सबको मैंने ढंग से आपको इंटीग्रेट कर लिया है, तो ये w zero से a या आ गया आपका माइनस हाफ के एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो ये आपका वर्क डन आ गया O से A तक का। सब कुछ मैंने आपको समझा रखा है। इनिशियल पोजीशन जीरो है, फाइनल पोजीशन एक्स not है, initial zero final x naught, initial zero final x naught, ठीक है ना। और माइनस कहां से आया? कॉस एक सौ अस्सी से। के बाहर क्यों निकला? कांस्टेंट है, टू तो बाहर आना ही था। तो ये वर्क डन निकल के आया जब आपका स्प्रिंग को क्या कर रहे हो आप, एक्सटेंड कर रहे हो, ठीक है। अब बात करेंगे अगर वापस हम लोग ए से, ए से इसको वापस लेके आते हैं, पहले ओ से ए तक लेके गए, अब ए से वापस ओ तक लाएंगे, और ऐसा करने में अगर नेट वर्क डन हमारा जीरो हो गया, हेंस प्रूव्ड कि हमारा स्प्रिंग फोर्स क्या है, कंजर्वेटिव। तो चलो अब रिटर्निंग जर्नी की बात करते हैं और वहां से हम लोग को पता चल जाएगा। मान लो कि ये आपका भी यहां पे है, कहां पे है बच्चों? ये पहुंच गया है ए के पास, ये पहुंच गया है ए के पास। अब थोड़ा देखना यहां पे, थोड़ा ये डिफिकल्ट है समझना। ओ पे आना है इसको, कहां से? ए से। तो इनिशियली ऑलरेडी ये एक्स नॉट डिस्टेंस पे है और फाइनली इसका डिस्टेंस होना है जीरो। तो इस बार इसको वापस ला रहे हो, तो वापस लाते समय भी किसी समय ये एक्स पे होगा, अच्छी बात है। और डिस्प्लेसमेंट इस बार dx इधर लोगे, एक्स पे होगा और इधर डिस्प्लेस हो रहा है, और इधर ही डिस्प्लेस हो रहा है, स्प्रिंग फोर्स भी लग रहा है इधर ही। तो इस बार ही क्या करेंगे, जब छोटा सा वर्क डन लिखेंगे दैट इज dw, तो लिखेंगे FSP डॉट डिस्प्लेसमेंट, ठीक है ना। ये हो जाएगा dw और ये FSP का मॉड dx का mod into cos zero. Cos zero क्यों लिखेंगे, समझ में आ रहा है? क्योंकि ये जिधर फोर्स लग रहा है उधर ही डिस्प्लेसमेंट हो रहा है। अब आगे देखो, तो ये हो गया आपका एफएसपी की जगह लिख दोगे के एक्स। लेकिन अब एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं बताने जा रहा हूं। अगर ये dx का मॉड हटाओगे, dx का मॉड हटाओगे तो यहां आप लिखोगे माइनस dx। क्या लिखोगे? माइनस dx, और ये cos जीरो हो जाएगा आपका वन। तो dw इक्वल्स टू हो गया minus k x d x. D W क्या हो गया आपका? Minus k x d x. Clear है? Minus k x d x ये आपका dw हो गया। तो यहां से हम लोग क्या करेंगे बच्चों, अब ये माइनस क्यों आया समझ में आया ना? ये माइनस इसलिए आया क्योंकि x घट रहा है, और x अगर घट रहा है तो x के अंदर एक छुपा dx क्या होता है? चेंज, और चेंज होता है नेगेटिव। तो मॉड का काम होता है हर चीज को इंश्योर करना कि वो पॉजिटिव हो। देखना फाइनल आंसर वर्क डन जो आएगा अपना पॉजिटिव ही आएगा, डेफिनेट है। ये माइनस देख के तुम घबराना मत कि नेगेटिव आएगा। ये माइनस आया है तो ये भी समझ के चलो कि dx के अंदर एक माइनस छुपा हुआ है। वो क्यों छुपा हुआ है? क्योंकि x आपका डिक्रीज कर रहा है, x आपका डिक्रीज कर रहा है, इसलिए dx आपका नेगेटिव होगा। X क्यों डिक्रीज कर रहा है? क्योंकि आप यहां से इसको वापस ला रहे हो, और x जो डिस्टेंस है वो आप मेजर करते हो O से। O कौन सा पॉइंट है? जहां पे ये नेचुरल लेंथ में है। तो जैसे जैसे ये वापस आएगा तो x आपका घटेगा, समझ गए ना? तो इसलिए अब लिखेंगे W इक्वल्स टू dw का इंटीग्रेशन, dw का इंटीग्रेशन, यहां पे माइनस के बाहर आ जाएगा, ये हो जाएगा x dx, और ये लिमिट हो जाएगा जीरो से x नॉट, लिमिट हो जाएगा जीरो से x नॉट. तो सीधी बात है ये क्या आ जाएगा आपका माइनस के, और ये x square by two, x square by, sorry sorry limit उल्टा लिख दिया मैं, लिमिट उल्टा लिख दिया बच्चों, लिमिट उल्टा लिख दिया। लिमिट जो हम लोग लेंगे लिमिट जो लेंगे एक्स not to zero, कहां से कहां, एक्स not से जीरो। तो भाई ऐसा है कि फाइनल जो होगा वो जीरो होगा, क्योंकि एक्स स्क्वायर बाई टू होगा, टू को मैंने बाहर लिख दिया है, तो फाइनल लिमिट जो हमारा होगा वो होगा जीरो और इनिशियल होगा एक्स नॉट स्क्वायर। अब ये देखो यहां से माइनस बाहर आया और उसने उसको प्लस कर दिया, तो ये आपका आंसर आ गया हाफ के एक्स नॉट स्क्वायर। तो देखो जाते समय यानी ओ से ए तक में आपका वर्क डन कितना आया, माइनस हाफ के एक्स नॉट स्क्वायर। आते समय कितना आया, प्लस हाफ के एक्स नॉट स्क्वायर। तो आने और जाने का वर्क डन को अगर हम मिला लेंगे, आने और जाने के वर्क डन को, आने और वर्क डन को अगर हम लोग यहाँ पे दोनों को ऐड कर देंगे तो नेट वर्क डन आपका जीरो हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, डेफिनेटली हो जाएगा। ये माइनस ये प्लस, तो राउंड ट्रिप में वर्क डन हो गया जीरो। इसका मतलब स्प्रिंग भी आपका क्या है, कंजर्वेटिव फोर्स। समझ गए? रिटर्निंग में क्या हुआ उस पर ध्यान दो। रिटर्निंग में एक बार मैं फिर से बता रहा हूं क्या हुआ, ध्यान देना। स्प्रिंग फोर्स तो के एक्स लगा और जब आप लौट रहे थे तो एक्स आपका घट रहा है। एक्स क्या है आपका, एक्स आपका यहाँ मीन पोजीशन से जो डिस्टेंस आपने मेजर किया है वही है एक्स। एक्स अगर घटेगा तो एक्स के आगे आप लगा dx क्या हो जाएगा, नेगेटिव। dx क्या है आपका, चेंज, और चेंज आएगा आपका नेगेटिव। तो नेगेटिव आएगा तो उसको पॉजिटिव करने के लिए फिर से मैंने एक माइनस किया है। आप एक बात पूरे फिजिक्स में ध्यान से रखना, अगर कोई चीज घट रही है और उसका चेंज होगा तो उसका चेंज डेफिनेटली नेगेटिव होगा, और यदि पहले से वो मॉड में दिया हुआ है तो उसको पॉजिटिव बनाने के लिए माइनस लगाना पड़ता है। तो मान के चलो कि इसके अंदर एक नेगेटिव छुपा हुआ है। ये आपको देखने में वर्क डन नेगेटिव लग रहा है, लेकिन ये वर्क डन है पॉजिटिव, क्योंकि इस माइनस को कैंसिल करने वाला अंदर में माइनस बैठा हुआ है। तो टोटल वर्क डन निकालने के लिए ऐसे ही छोटे-छोटे वर्क डन को क्या करेंगे हम, इंटीग्रेट करेंगे और फाइनल आंसर तक पहुंच जाएंगे। क्लियर है बच्चों? तो इस तरीके से राउंड ट्रिप में जो वर्क डन आया, राउंड ट्रिप में जो वर्क डन आया वो आ गया जीरो। जाने का माइनस हाफ के एक्स नॉट स्क्वायर, आने का प्लस हाफ के एक्स नॉट स्क्वायर। अब मैं एक काम करता हूं, ये मैंने बात की आपको एक्सटेंशन को लेके, ये बात मैंने की आपको एक्सटेंशन को लेके, ऐसा ही चीज कंप्रेशन को लेके भी कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन हम लोग विदाउट वेस्टिंग टाइम मैं आपको सीधा एक फॉर्मूला देता हूं, आप उसको आराम से प्रूव कर सकते हैं। जैसे एक्सटेंशन में ऐसे फोर्स निकालें, पहले तो मैं एक बार ना पूरा डायग्राम बनाता हूं।
मैं एक बार पूरा डायग्राम बना देता हूँ। स्प्रिंग फोर्स ना बहुत ज्यादा काम में आएगा बच्चों, इसलिए इसके ऊपर हम लोग इतनी बात कर रहे हैं। आप जब प्रॉब्लम सॉल्व करोगे तो स्प्रिंग फोर्स बहुत ज्यादा काम में आएगा, आप देखना। स्प्रिंग फोर्स आपका बहुत काम में आएगा, आप देखना। अब देखो यहाँ पे क्या है, सीधा मैं एक ना पूरा फॉर्मूला ही लिख के दिखाता हूं आपको, एक फॉर्मूला लिख के दिखाता हूं। मान लो ये आपका यहाँ पे स्प्रिंग लगा हुआ है, ठीक है, और और ये पॉइंट को आप ए मान लो, इसको ओ मान लो, इसको ना आप क्या मान लो बी, है ना। इधर हमने एक्सटेंशन एक्स नॉट किया, इधर क्या किया, कंप्रेशन एक्स नॉट किया। मैं एक सारा कुछ यहाँ पे लिख के आपको दिखा रहा हूं। अगर आप ले गए ओ से ए तक, ओ से ए तक जो अभी हमने किया था, तो वर्क डन आया minus half K X naught square. अगर आप लाए ए से ओ तक, अगर आप लाए ए से ओ तक, तो वर्क डन आएगा plus half K X naught square. चलो अगर आप ले गए ओ से बी तक, अगर आप ले गए ओ से बी तक, तो ये आपका वर्क डन जो आएगा, फिर से देखो यहां आप आगे ले गए और फोर्स लग रहा था पीछे, तो नेगेटिव वर्क डन हुआ। आते समय फोर्स भी इधर, डिस्प्लेसमेंट भी इधर, तो पॉजिटिव वर्क डन हुआ। अगर कंप्रेस करोगे तो ब्लॉक जाएगा इधर और फोर्स लगेगा इधर, यानी अपोजिट। तो ओ से बी में भी आपका वर्क डन आएगा, आप कैलकुलेट करके देख सकते हो, माइनस हाफ के एक्स नॉट स्क्वायर। और जब बी से ओ जाएगा वापस रिलैक्स होगा, वापस रिलैक्स होगा तो पॉजिटिव वर्क डन होगा। इसको कुछ ऐसे भी याद कर सकते हो बच्चों, जब जब स्प्रिंग को तुम एक्सटेंडेड पोजीशन से रिलैक्स करो चाहे कंप्रेस्ड से रिलैक्स करो, रिलैक्स करने में पॉजिटिव वर्क आएगा। और जब उसको रिलैक्स से एक्सटेंड करो या कंप्रेस करो, देखो नेगेटिव वर्क आएगा। चलो इसको भी छोड़ो, आपको मैं फाइनल एक फॉर्मूला बता रहा हूं जिसपे आप ध्यान रखना, जिसपे आप ध्यान रखना, ये कभी आपको धोखा नहीं देगा। आप मान लो कि ये किसी स्प्रिंग का नेचुरल लेंथ है, है ना, नेचुरल लेंथ है। अब ये नेचुरल लेंथ है यानी x इक्वल्स टू जीरो। अगर किसी स्प्रिंग की इनिशियल लोकेशन है यहां पे, मान लो एक्स आई, एक्स आई, और इसको यहां तक ले गए यानी एक्स एफ तक, ठीक है, या उल्टा भी कर सकते, जो आपकी मर्जी है। आपको मैं एक फॉर्मूला दे रहा हूं, इसको आप हमेशा याद रखना। General, general equation, general equation of work done, work done by spring force, by spring force. ये होता है work done by spring force is equals to, देखो क्या लिख रहा हूं मैं, हाफ के, और देखो यहां पे मैं क्या लिख रहा हूं, इसको मैं प्रूव कर सकता हूं, लेकिन आपको हर चीज प्रूफ में तो फिर सब तो प्रूफ कर ही रहा हूं मैं, इसको आप फॉर्मूला के रूप में याद रखना। X I minus X F का स्क्वायर, आप ये फॉर्मूला जरूर याद रखना बच्चों, आप ये फॉर्मूला जरूर याद रखना। स्प्रिंग फोर्स का जो वर्क डन होता है हाफ के एक्स आई का स्क्वायर माइनस एक्स एफ का स्क्वायर, जहां पे एक्स आई जो है, एक्स आई ये है डिस्टेंस, ये है distance of block, distance of block from mean position. Mean position मतलब जो आपका नेचुरल लेंथ है, है ना, distance of block from mean position, X initial, है ना, इनिशियल डिस्टेंस। अब इनिशियल डिस्टेंस मैंने लिखा है, डिस्टेंस लिखा है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि इस तरफ ही, इधर भी होगा तो भी ले सकते हैं, डायरेक्शन से फर्क नहीं पड़ता है, इधर रहे उधर रहे, एक्सटेंडेड पोर्शन में रहे, कॉम्प्रेस्ड पोर्शन में रहे, फर्क नहीं पड़ता है। और एक्सएफ जो है, एक्सएफ, एक्सएफ जो है distance of block from mean position, और ये भी आपका जो है, ये भी आपका डिस्टेंस मतलब फाइनल, डिस्टेंस मतलब फाइनल। तो आप देखो थोड़ा और अजीब लगेगा, नॉर्मली हम लोगों की आदत होती है कि हम लोग पहले फाइनल को समझते हैं बाद में इनिशियल। इस फॉर्मूला में जस्ट ये रिवर्स है। इसको जरा लगा के देखते हैं, यहीं पे लगा के देखते हैं। अगर मान लो ओ से ए तक जाने की बात हुई थी, ओ से ए तक जाने की बात हुई थी, तो इनिशियल तो आपका मीन पे ही है, तो एक्स आई की जगह जीरो लिखोगे, फाइनल क्या लिखोगे, ए नॉट. देखो यहां पे लिख देंगे एक्स नॉट, तो जीरो माइनस एक्स नॉट का स्क्वायर, तो जीरो तो खत्म, तो ये माइनस बाहर आ जाएगा, तो देखो माइनस यहां पे है। अगर उल्टा करें, यहां से वापस आए ओ से ए, तो उस केस में इनिशियल लोगे एक्स नॉट और फाइनल लोगे जीरो, तो देखो पॉजिटिव वर्क डन निकल के आया सेकेंड में। ठीक है, ठीक है बच्चों। अब देखो इस पे मैं एक क्वेश्चन करके दिखाता हूं। अगर मान लो बच्चों, <clears throat> अगर मान लो बच्चों ऐसा दिया हुआ हो, अगर मान लो बच्चों ऐसा दिया हुआ हो, एक ब्लॉक है, ठीक है, स्प्रिंग कांस्टेंट दिया हुआ है हंड्रेड न्यूटन पर मीटर। ये स्प्रिंग कांस्टेंट की यूनिट होती है न्यूटन पर मीटर। आपको कह रहा है कि इस ब्लॉक को x equals to three centimetre से x equals to five centimetre तक एक्सटेंड करने में कितना वर्क करना पड़ेगा, है ना। इनिशियली ब्लॉक मान लो थ्री सेंटीमीटर पे था तो उसको फाइव तक करने में कितना लगेगा। बहुत सिंपल है, आप तुरंत फॉर्मूला कहोगे सर अभी आपने पढ़ाया है, हाफ इंटू के, ठीक है, इंटू आपका इनिशियल कौन है थ्री का स्क्वायर, फाइनल कौन है फाइव का स्क्वायर। लेकिन जल्दीबाजी में भूल मत जाना, ये सेंटीमीटर है, सेंटीमीटर है, तो सेंटीमीटर को मीटर में बदलने के लिए टेन का पावर माइनस टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, टेन का पावर माइनस टू, है ना। लेकिन यहाँ पे क्या है, स्क्वायर है, तो स्क्वायर है तो टेन का पावर माइनस टू का स्क्वायर करोगे तो टेन का पावर क्या हो जाएगा माइनस फोर, क्योंकि हंड्रेड सेंटीमीटर का एक मीटर होता है। तो यहाँ पे आपको ना मल्टीप्लाई करना होगा टेन का पावर माइनस फोर से, क्यों इन दोनों में ये है मौजूद, तो मैंने कॉमन लेके बाहर निकाल लिया। ये क्या है बच्चों, अगर सेंटीमीटर में दिया हुआ है तो इसको मीटर में कन्वर्ट करना है, क्योंकि के तुम्हारा मीटर में दिया हुआ है, तभी वर्क तुम्हारा जूल जो आएगा ऐसा यूनिट में आएगा। तो देखो यहाँ पे लिखा हमने हाफ, के के जगह लिखा hundred centimetre, sorry hundred newton per metre, और यहाँ क्या आ रहा है, ये आ रहा है आपका nine minus twenty five, nine minus twenty five, nine minus twenty five minus sixteen, और ये आ रहा है टेन का पावर माइनस फोर। ओके, तो आप ये दो जीरो से इसको तो हटा दो, इसको तो हटा दो, है ना। तो ये आपका हो जाएगा माइनस एट इंटू टेन का power minus two joule, minus eight into ten का पावर माइनस टू जूल। ये माइनस टू कैसे हुआ, ये दो जीरो से इसका जीरो गया और ये माइनस वर्क डन। क्लियर है। अब देखो, अब ये फॉर्मूला आपको और कैसे मदद कर सकता है। मान लो कहीं पे ऐसा लिखा हुआ हो बच्चों, ऐसा लिखा हुआ हो कि एक स्प्रिंग जो है ऑलरेडी कंप्रेस्ड है, ऑलरेडी कितना है कंप्रेस्ड, कितने से कंप्रेस्ड है, माइनस दस सेंटीमीटर से, माइनस दस सेंटीमीटर से, और इसको एक्सटेंड कर देना है, यहां तक पहुंचा देना है, यहां तक एक्सटेंड करना है ट्वेंटी सेंटीमीटर तक। सोचिए, पहले कंप्रेस किया हुआ था, कितना से कंप्रेस था, टेन सेंटीमीटर से, और इसको जस्ट रिलैक्स ही नहीं करना है, रिलैक्स करने के बजाय इसको एक्सटेंशन दे देना है, कितने का, ट्वेंटी सेंटीमीटर का। टेन सेंटीमीटर के कंप्रेशन से ट्वेंटी सेंटीमीटर का एक्सटेंशन। आप कहो कि सर मेरे को इस लफड़ा में पड़ना ही नहीं है, जो फॉर्मूला मैंने बताया वो फॉर्मूला डायरेक्ट यहां पे लगेगा, डायरेक्ट लगेगा। मैंने कहा था ना कि वो एक्स एक्सटेंशन हो, या कंप्रेशन हो, इससे फर्क नहीं पड़ता है। आपको एक्स लेना है, मीन पोजीशन से दाएँ हो या बाएँ, कहीं की जो दूरी है वो लिखना है, ठीक है। और के मान लो इसका आपका क्या है, हंड्रेड न्यूटन, इसका भी मान लो पर मीटर। तो अगर मेरे को वर्क डन पूछा, अगर मेरे को वर्क डन पूछा तो फिर मैं लिखूँगा हाफ के। मेरे को इस बात से कोई लेना देना नहीं है एक्सटेंशन है या कंप्रेशन है, सीधी सी बात है, कंप्रेशन है ना भाई, तो यानी इनिशियली तुम कितना दूर पे हो। चलो यहाँ पे ध्यान देना, ये आप अगर ये 10 सेंटीमीटर से कहाँ की बात हो रही है, 20 सेंटीमीटर की है ना, 10 सेंटीमीटर से 20 सेंटीमीटर, तो इसमें आपका ये एक्सटेंशन हो या कंप्रेसर हो, क्या हो, एक्सटेंशन हो या कंप्रेशन हो, इससे फर्क नहीं पड़ता है। तो यहाँ पे क्या करेंगे हम लोग, सीधा इनिशियल 10 का स्क्वायर माइनस 20 का स्क्वायर है ना, और इनटू फिर सेंटीमीटर है तो 10 का पावर क्या कर दो, माइनस फोर। तो ये हो गया हाफ के हो गया आपका 100 और ये हो गया आपका 100 माइनस फोर हंड्रेड है ना, इंटू टेन का power four, half into hundred, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखो दो जीरो इसका, दो जीरो इसका, ये आपका खत्म कर देगा, तो ये आ जाएगा one point minus one point five joule, minus one point five joule, ठीक है। तो माइनस वन पॉइंट फाइव जूल आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे जरा ध्यान देना, तो इसका मतलब है कि अगर आप ये फॉर्मूला याद रखोगे, that is W S P half K X I का स्क्वायर माइनस एक्स एफ का स्क्वायर, ये अगर फॉर्मूला याद रखोगे तो आपको कभी भी दिक्कत नहीं आएगी, कभी भी दिक्कत नहीं आएगी। आप X initial X final, X initial X final, ठीक है ना। तो आप अच्छा, उसमें भी आपको ये समझ में आना चाहिए कि उसमें आपको ये समझ में आना चाहिए कि इनिशियल और फाइनल, पहले इनिशियल है बाद में क्या है फाइनल। और इनिशियल में आपको डिस्टेंस जो है, इनिशियल में जो आपका डिस्टेंस है वो चाहे इधर हो इधर हो कोई फर्क नहीं पड़ता है, ना एक्सटेंशन से फर्क पड़ता है ना कंप्रेशन से, ना एक्सटेंशन से ना कंप्रेशन से।
चलो, तो मेरा कहने का मतलब है कि स्प्रिंग के वर्क डन के बारे में इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट कोई फॉर्मूला हो ही नहीं सकता बच्चों। ये फॉर्मूला आप ध्यान रखना, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये फॉर्मूला आप ध्यान रखना, बहुत इंपॉर्टेंट, ये एकदम याद रखना। और हमने ये भी देख लिया कि अच्छा, जब ये इस बात पे ही डिपेंड कर रहा है कि फाइनली कहाँ और इनिशियली कहाँ हो, तो डेफिनेटली ये कंजर्वेटिव फोर्स तो है। ठीक है, अब हम लोग बात करेंगे नॉन कंजर्वेटिव फोर्स की। अब हम लोग बात करेंगे नॉन कंजर्वेटिव फोर्स की। Non conservative force, non conservative force. अब ये नॉन कंजर्वेटिव फोर्स क्या है? सबसे पहली बात, नॉन कंजर्वेटिव फोर्स में एक चीज तो पक्की होगी, ये फोर्स आपका कांस्टेंट नहीं होगा डायरेक्शन के हिसाब से, और मैग्नीट्यूड भी वेरी कर सकता है। और मेन क्या है जो आपको याद रखना है कि work done, work done, work done depends, work done depends on path followed, path followed by the particle. Particle जो आपका रास्ता तय करेगा, यानी पार्टिकल एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक जाने के लिए, एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक जाने के लिए जो वो पाथ को फॉलो करेगा, उस पाथ को पे वर्क डन डिपेंड करेगा। That is called, that is called non conservative force. और राउंड ट्रिप में work done, work done in round trip, round trip will not be, will not be equal to zero. Round trip में वर्क डन भी जीरो नहीं होगा। एग्जाम्पल के लिए सबसे बढ़िया एग्जाम्पल है इसका फ्रिक्शन। एग्जाम्पल में जो सबसे ज्यादा काम आने वाला है वो है फ्रिक्शन। फ्रिक्शन भी ले सकते हो, एयर ड्रैग भी ले सकते हो। एयर ड्रैग मतलब एयर जो रेजिस्टेंस लगाती है, इसको एयर रेजिस्टेंस भी बोल सकते हैं। तो मेरा कहने का मतलब है नॉन कंजर्वेटिव फोर्स वो होता है जिसका वर्क डन डिपेंड करता है पाथ के ऊपर। आप किस रास्ते से जा रहे हो उस पर डिपेंड करता है। कहां पहुंच रहे हो इस बात पे सिर्फ डिपेंड नहीं करता है, बल्कि इस बात पे भी डिपेंड कर रहा है कि वहां पे तुम पहुंच कौन से रास्ते से जा रहे हो, ठीक है। दूसरी बात कि जो work done round trip, round trip मतलब जहां से गए वहां से आए, will not be, will not be equal to zero. Work done आपका जीरो नहीं होगा। अब जैसे देखो, समझो मेरी बात को, अगर कोई पार्टिकल ए से बी जाता है, ए से बी, ठीक है, अब इस दौरान देखते हैं फ्रिक्शन कर क्या रहा है। अगर ये ऐसे डिस्प्लेस करता है ए से बी तक, और ये डिस्प्लेसमेंट है एक्स नॉट, डिस्प्लेसमेंट कितना है एक्स नॉट ए से बी तक, तो फ्रिक्शन फोर्स पीछे लग रहा होगा। फ्रिक्शन फोर्स मान लेते हैं एफ के पीछे लग रहा होगा। ये पॉइंट वन से पॉइंट टू तक गया, तो वर्क डन एक से दो तक जाने में कितना होगा, तो पीछे लग रहा है फ्रिक्शन that is F के, और डिस्प्लेसमेंट हो रहा है आगे, तो मैंने माइनस लिख दिया और F K into X naught. Friction की जगह चाहो तो म्यू एम जी भी लिख सकते हो, mu M G X naught. Minus sign क्यों दिया बच्चों, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट हो रहा है आगे, फोर्स लग रहा है पीछे, ओके। और जब ये रिटर्न होगा, जब ये रिटर्न होगा that is to से वन, कहां से कहां, टू से वन, जब ये रिटर्न हो रहा होगा, जब ये रिटर्न हो रहा होगा, जब ये रिटर्न हो रहा होगा, तो सोचो कि रिटर्निंग के समय इधर डिस्प्लेसमेंट और फ्रिक्शन फिर अपना पाला बदल लिया। देख लिए ना, जाते समय फ्रिक्शन नेगेटिव एक्स में लग रहा है, आते समय फ्रिक्शन पॉजिटिव एक्स में लग रहा है, मतलब हर हालत में वो डिस्प्लेसमेंट के अपोजिट ही लग रहा है। तो आते समय यानी दो से एक भी अगर आओगे, दो से एक भी आओगे तो भी आपका आएगा ये minus mu M G X naught, ठीक है। तो इसका मतलब है टोटल वर्क डन जो राउंड ट्रिप में आया, राउंड ट्रिप बोले तो जाने और आने को लेके, तो minus mu M G X naught में ऐड करोगे minus mu M G X naught को, तो अल्टीमेटली आएगा minus two mu M G X naught. तो वर्क डन आपका नॉन जीरो आया, और नॉन जीरो देखो, देखो समझो मेरी बात को, जाते समय भी फ्रिक्शन ने अपोज किया तो वर्क डन आया minus mu M G X naught, आते समय भी फ्रिक्शन ने अपोज किया तो वर्क डन आया minus mu M G X naught, और उन दोनों को अगर हम ऐड करेंगे तो टोटल राउंड ट्रिप में वर्क डन आएगा minus two mu M G X naught.
क्लियर? तो इस तरीके से राउंड ट्रिप में वर्क डन आ रहा है नॉन जीरो, और हेंस प्रूव्ड की जो फ्रिक्शन है हमारा वो क्या है, नॉन कंजर्वेटिव फोर्स। सौरभ कोई बात नहीं, अब तुम कोई चिंता नहीं करो, चिंता नहीं करो, हम लोग जो है, ठीक है ना, चिंता नहीं करना है यहाँ पे, आप ना चैनल के साथ जुड़े रहो। और नीट वाले में ऐसा क्यों सोच रहे हो, अगर इसमें वर्क पर नीट शुरू में क्या होता है ना, नीट का तो एग्जाम बाद में होता है, इसलिए वो जेई वाले से थोड़ा पीछे चल रहा है, है ना। लेकिन आप जैसे ही काइनेमेटिक्स खत्म होगा देखना फिर उसके चैप्टर, तो जल्दी उसमें वर्क पावर एनर्जी तक हम लोग पहुंच जाएंगे। और चैनल के साथ जुड़े रहो ना, आप सीखो, कहीं से भी सीखना है ना आपको, मेरे से सीखो, यहाँ ऑनलाइन सीखो, ऑफलाइन सीखो, जैसे सीखो, ठीक है बच्चों। तो ये आपका कंजर्वेटिव नॉन कंजर्वेटिव फोर्स आ गया। चलो अब बात करते हैं हम लोग काइनेटिक एनर्जी की। तो अभी मैंने आपको चार फोर्स बताए, external, internal, conservative, non conservative, ठीक है। सबका कॉन्सेप्ट मैंने आपको ढंग से बताया कि कैसे क्या करना है, नहीं करना है। स्प्रिंग वाले के केस में आपको एक एक्स्ट्रा अलर्ट रहना है, ठीक है। तो आज मैंने आपको पहले ही बोला कि आज मैं दो सेशन में पढ़ाऊंगा, ठीक है, क्योंकि अपने को क्लास लंबी लेनी है ताकि हम लोग जो डैमेज हुआ मेरी तबीयत खराब होने की वजह से उसको मेकअप किया जाए। तो।